दमदर मल्टी इस्टारो फिल्म मा कलंग और इस तोहाली में फिल्म के तरफ से कुछ सिन लिग किये गए है जो फिल्म के इस्टारो के है जिसमें हमें फिल्म के इस्टारो की एक जहलक दिखी अलाकि दोस्तों इन पिक्चर्स में हमें केवल फिल्म के इस्टारो का बेक पोस् एक फिल्म के इन सीन्स का अंदर जाता आराम से लगाया जा सकता है तो चलिए देखते है फिल्म के इन पिक्स को दोस्तों यहां में वरुन धवन का एक पिक दिखा जिसमें वरुन हमें सर्टले सावतार में दिखे गुवे दोस्तों यह आले बटक जो एक बड़ी सी हविली में टहलती दिखी और उस्तों आदितरा एक अपूर एक बड़े आदमी या फिर जमिदार के बेटे के रूप में दिख रहे है मुझे दोस्तों या सुनक्सी सिना एक हाउस वाइप के रूप में दिख रही है और यहां पर मादूर दिखसित का एक मुझरा करता हुआ सीन हमें दिखा मुझे दोस्तों या संजेदात एक आमीर बुजूर गात्मी के रूप में दिखे दोस्तो फिल्म के इन पिक्चर्स को देखी तो साब कहा जा सकता है कि ये फिल्म आपको शारुक खान की देवदास की तरह दिखेगी साथी ये फिल्म आज की फिल्मों से काफ़ी ज़्यादा अलग होगी दोस्तो कलंक के इन पिक्चर्स को देख ये तो साब पता चल रहा है कि ये फिल्म पुराने समय की फिल्मों की तरह है और इस फिल्म का सेड भी 90's के समय कब बनाया गया है तोस्तो जाए आप आलिया वरुन को इस समय की फिल्मों में काफ़ी स्टाइलिस अवतार में देखते आये है लेकिन कलंक में आपको फिल्म की इस्टार कुछ अलगे अवतार में दिखेंगे और फिल्म के इन पिक्चर्स को देख का जा सकता है कि ये फिल्म काफ़ी अलगतर साथ यो बॉलिवूट से जोड़ी लेटेस्ट अब्डेट के लिए चेनल को सब्सक्राइब करें लाइक सेर गमेन जरूर करें